C.I.E.T. N.C.E.R.T. दोरा पस्तुत है कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक अख्तर शीरानी तार्रुफे शायर अख्तर शीरानी पैदाईश 1905 विसाल 1948 दाउद खान नाम अख्तर तखल्स मशहूर महुकिक हाफिज महमूद खान शीरानी के बेटे थे टॉंक में पैदा हुए ताली मुतर्बियत लाहुर में हुई यहां उनके वालिद ओर्येंटल कॉलिज लाहुर में उस्ताद थे अख्तर शीरानी ने लाहुर के कई मशहूर अदबी रिसाइल हुमाईयों, ख्यालिस्तान, शहकार और इंतेखाब में इदारती फराइज अंजाम दिये जवां अमरी में इंतकाल हुआ अख्तर एक रुमाणी शायर थे, उन्होंने गजलें भी कहीं और नजमें भी अपनी रुमाणी नजमों के बाइस ज्यादा मशहूर हुए अख्तर की नजमों में गिनायत पाई जाती है वो लतीफ जजबात, मुतरन्नम अंदाज में बयान करते है उनके कलाम में सरशारी और सरमस्ती है अख्तर की रुमाणीत खौब ख्याल से ज्यादा हमारी धर्ती और उसके खुसन के गिर्द घूमती है इसलिए मानوس मालूम होती है अख्तर ने रुमाणी नजमों के इलावा सिनिट भी लिखे उनकी नजमों का दूसरा मौजू हुब बल्वतनी है उनकी नजमे पढ़कर अंदाजा होता है कि वो अपनी महबत और वतन की खातिर किसी भी कुर्बानी के लिए तैयार है फूलों के गीत, शेरिस्तां, सुभे बहार, नगमे हरम, तैयूर आवारा, अख्तरिस्तान, लाला तूर, शेहरू और शबिस्तां उनके शेरी मजमूए है सफ़ह 146 अब पेश है अख्तर शिदानी की एक नजम ओ देस से आने वाले बता एक नौवारिद हम वतन से किसी गरीब वतन का खिताब ओ देस से आने वाले बता किस हाल में हैं यारान वतन आवारए गुर्बत को भी सुना किस रंग में है कनान वतन वो बाग वतन फिरदाव से वतन वो सर्व वतन रेहान वतन ओ देस से आने वाले बता ओ देस से आने वाले बता क्या अब भी वहां के बागों में मस्ताना हवाएं आती हैं क्या अब भी वहां के परबत पर घंगोर घटाएं चाती हैं क्या अब भी वहां की बरखाएं वैसे ही दिलों को भाती हैं ओ देस से आने वाले बता ओदेस से आने वाले बता क्या शाम पड़े गलियों में वही दिल्चस्प अंधेरा होता है और सडकों की धुंदली शमों पर सायों का बसेरा होता है बागों की घनेरी शाखों में जिस तरह सवेरा होता है ओदेस से आने वाले बता ओ देस से आने वाले बता क्या अब भी महकते मंदिर से नाकूस की आवाज आती है क्या अब भी मुकद्दस मस्जिद पर मस्ताना अजां थर्राती है और शाम के रंगी सायों पर अजमत की जलक छा जाती है ओ देस से आने वाले बता ओ देस से आने वाले बता क्या आम के उंचे पेड़ों पर अब भी वो पपी हे बोलते हैं शाखों के हुरैरी पर्दों में नगमों के खजाने खोलते हैं सावन के रसीले गीतों से तालाब में अमरस गोलते हैं ओ देस से आने वाले बता ओ देस से आने वाले बता क्या पहली सी है मासूम अभी वो मदरसे की शादाब फिजा कुछ भूले हुए दिन गुजरे हैं जिसमें वो मिसाले खौब फिजा वो खेल वो हमसिन वो मैदां वो खौब गहे महताब फिजा ओ देस से आने वाले बता ओ देस से आने वाले बता क्या अब भी किसी के सीने में बाकी है हमारी चाह बता क्या याद हमें भी करता है अब यारों में कोई आह बता ओ देस से आने वाले बता लिल्लाह बता लिल्लाह बता ओ देस से आने वाले बता क्या हम को वतन के बागों की मस्ताना फजाएं भूल गई बर्खा की बहारें भूल गई सावन की घटाएं भूल गई दरिया के किनारे भूल गई जंगल की हुआएं भूल गई ओ देश से आने वाले बता ओ देश से आने वाले बता क्या गाओं पे अभी सावन में बर्खा की बहारें चाती हैं मासूम घरों से भोर भय चक्की की सदाएं आती हैं और याद में अपने मैके की बिछडी हुई सखियां गाती हैं ओ देश से आने वाले बता क्या अब भी पुराने खंडरों पर तारीख की इबरत तारी है अनपूर्ना के उजडे मंदिर पर मायूसी औ हसरत तारी है सुनसान घरों पर च्छाउनी के वीरानी और इकत तारी है ओ देश से आने वाले बता अख्तर शीरानी सफ़ह 147 मश्क लब्जो मानी नो वारिद नो के मानी नया वारिद आने वाला नया आया हुआ मुसाफिर आवारा गुर्बत पर्देश में रहने वाला कनगान मुलक शाम का एक मकाम जहां हजरत यूसफ पैदा हुए थे फिर्दास जन्नत रेहान एक खुश्बुदार फूल नाकोस शंक जो पूजा करते वक्त मंदिर में बजाया जाता है हुरैरी रेशमी रेशम का बारी कपड़ा अमरस आमका रस मुराद मिठास हमसिन हम उम्र हम जोली ख्वाबगह सोने का कमरा अनपूर्ना दुर्गा देवी घिजा की देवी इस नजम में शायर ने परदेश में रहने वाले लोगों के जजबात और एहसासात की तरजमानी की है किस तरह उन्हें परदेश में अपने देश की एक एक चीज याद आती है नजम के आखरी बंद में उरूजो जवाल की कहानी को शायर ने तीन मिस्रों में समो दिया है एक वक्त था कि किला और हवेलिया बारौनक होती थी मगर जब इनके मकीन नहीं रहे तो उनके मकान सूने हो गए और वो खंडर में तबदील हो गए सफ़ा 149 मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक नजम के पहले बंद में आवारा गुर्बत और कुरान वतन से शायर की क्या मुराद है नमबर दो पर्देश में वतन से आने वाले शक्स से शायर बेताब होकर क्या क्या पूछता है नमबर तेन ओ देश से आने वाले बता लिल्लाह बता लिल्लाह बता से शायर के किस एहसास का इजहार हो रहा है नमबर चार शाखों के हुरैरी पर्दों में नगमों के खजाने कौन खोलता है? सफ़ह 150 अमली काम नमबर एक नजम में शामिल तलमीहात और इस्तियारात की निशान दही कीजिए नमबर दो अपने वतन की खूबियों पर एक मजमून लिखिए नवाय उर्दू भाग दो पेशकस C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत